बीपीएससी की फ़ेज़ टू की टीचर रिक्रूटमेंट एग्ज़ाम के लिए उर्दू के कुछ अहम सवालात को आज हम लोग डिस्कस करेंगे। पिछली वीडियो में हमने 50 सवालात डिस्कस किए थे, जिसकी प्लेलिस्ट आपको इसी क्लास के डिस्क्रिप्शन में मिलेगी। अगर आप लोग ने हमारी वो क्लासेस नहीं देखी हैं तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि ज़रूर देखिए। ये सभी क्लासेस आपको बीपीएससी टीचर रिक्रूटमेंट एग्ज़ाम के लिए class six to eight, class nine ten और क्लास इलेवन ट्वेल्थ के लिए बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट हैं। चलिए आज का पहला सवाल कि अफसानवी मजमुआ अंगारे का ताल्लुक़ किस तहरीक से है? तो अंगारे ये अफसानवी मजमुआ उन्नीस सौ बत्तीस में शाया हुआ था। इसका ताल्लुक़ तरक्की पसंद तहरीक से है। इसमें सज्जाद ज़हीर के पांच अफसाने हैं, महमूद ज़फ़र के एक अफसाना है और रशीद जहाँ का दो अफसाना है और अहमद अली का दो अफसाना है। टोटल इसमें दस अफसाने हैं। अगला सवाल क्वेश्चन नंबर इक्यावन। क्वेश्चन नंबर इक्यावन में तरक्की पसंद तहरीक की पहली कुल हिंद कॉन्फ्रेंस के सदर कौन थे, ये पूछा जा रहा है। तो जैसा कि आप जानते हैं कि 1936 में सज्जाद ज़हीर, मुल्क राज आनंद, डॉक्टर ज्योति घोष वगैरह जो लंदन में पढ़ते थे, उन्होंने तरक्की पसंद तहरीक की बुनियाद डाली थी और इसकी लखनऊ में पहली कुल हिंद कॉन्फ्रेंस हुई थी। लखनऊ में सन 1936 में तरक्की पसंद तहरीक की पहली कुल हिंद कॉन्फ्रेंस हुई, जिसकी सदारत मुंशी प्रेमचंद ने की थी। हमें हुस्न का मेयार बदलना होगा, ये बात किसने कही थी? मुंशी प्रेमचंद ने। जदीदियत के सबसे ज़्यादा हामी कौन है? जदीदियत के अलम बरदार कहे जाते हैं शमसुर रहमान फ़ारूकी। शमसुर रहमान फ़ारूकी यानी कि जो ऑप्शन नंबर बी आपका है वो सही होगा। अगला सवाल है कि माबाद जदीदियत का सहरोज़ा कुल हिंद सेमिनार किसने कराया था? तो गोपी चंद नारंग ने माबाद जदीदियत का तीन रोज़ा कुल हिंद सेमिनार कराया था। अगले सवाल में आपसे ये पूछा जा रहा है कि गवासी किस दौर का शायर था? तो गवासी बहमनी दौर का शायर था। सैफुल मुलूक व बदीउल जमाल, सैफुल मुलूक व बदीउल जमाल इसकी मसनवी काफ़ी मशहूर हैं। इसके अलावा मीना सतवंती भी इसकी इम्पोर्टेंट तसनीफ़ है। तरक्की पसंद तहरीक की पहली कुल हिंद कॉन्फ्रेंस कब हुई थी? तो मैंने बताया 1936 में हुई थी, लखनऊ में मुंशी प्रेमचंद ने सदारत की थी। इनमें से कौन सा शायर रूमानी तहरीक के नुमाइंदा थे? यानी कि रूमानी तहरीक या शायर रूमान किसे कहा जाता है? तो अख्तर शीरानी जो है वो रूमानी तहरीक के नुमाइंदा शायर थे। उर्दू तनकीद की बुनियाद किस तहरीक के ज़ेर साया पड़ी? तो उर्दू तनकीद की बुनियाद अलीगढ़ तहरीक के ज़ेर साया पड़ी।
हल्का अरबाब ज़ौक़ किस तहरीक के मुतवाज़ी चली? देखो, हल्का अरबाब ज़ौक़ उन्नीस सौ उनतालीस में लाहौर में बनी थी। इसका पहला पुराना नाम मजलिस दास्तान गोया था। ज़मीर नसीर जामई, नसीर जामई के घर पहली बैठक हुई थी। तो हल्के अरबाब ज़ौक़ और तरक्की पसंद तहरीक एक ही साथ चली थी। 1936 में तरक्की पसंद तहरीक बनी थी और उन्नीस सौ उनतालीस में हल्के अरबाब ज़ौक़। अगला सवाल देखिए, क्वेश्चन नंबर उनसठ, जदीदियत किस पर जोर देता है? तो फ़र्द के ज़ाती तजर्बे पे जोर देता है जदीदियत। काजी अब्दुल वदूद क्या थे? तो मुहक्किक थे। जदीद तनकीद के सॉरी जदीद तहकीक के बानी हैं। जदीद तहकीक के बानी काजी अब्दुल वदूद हैं। मक्ता किसे कहते हैं? मक्ता जिस शेर में शायर अपना तखल्लुस इस्तेमाल करे, जैसे मेरी नीम बाज आँखों में सारी मस्ती शराब किसी है, इसमें मक्ता है, इसको मक्ता कहेंगे क्योंकि इसमें शायर ने तखल्लुस इस्तेमाल किया है। मीर अनीस के वालिद का नाम क्या है? तो मीर अनीस के वालिद का नाम है मीर खलीक। इसीलिए तो ख्वाजा हैदर अली आतिश ने कहा था कि मीर खलीक का लौंडा आफत ढारा है। अगला सवाल है कि सौदा का पूरा नाम? तो मिर्ज़ा मोहम्मद रफ़ी सौदा, उर्दू कसीदे का नक्काश अव्वल इनको कहा जाता है। उर्दू कसीदे का नक्काश अव्वल इनको मुसहफ़ी ने कहा था। क्वेश्चन नंबर चौंसठ में नाविल उमराव जान अदा में हिंदुस्तान के किस शहर के मुआशरा की नक्शा कशी की गई है? तो लखनऊ के मुआशरा की नक्शा कशी की गई है नाविल उमराव जान अदा में, जो कि मिर्ज़ा मोहम्मद हादी रुसवा का नाविल है। दास्तान को अंग्रेज़ी में क्या कहते हैं? लीजेंड कहते हैं। और अगले सवाल में पूछा है कि हयात जावेद किसकी सवाने है? तो ये सर सैयद अहमद ख़ान की सवाने है, जिसको शिबली ने कहा था मुदल्लल मद्दाही, मुदल्लल मद्दाही और किताबुल मनाकिब कहा है हयात जावेद को शिबली नोमानी ने। और ये हयात जावेद किसने लिखी थी? हाली ने। खाका का इजमाली तारीफ़ दर्ज ज़ैल में से क्या होगा? तो ज़ाती वाकफ़ियत, दयानतदारी और साफ़ गोई होती है खाका में। उर्दू का पहला खाका निगार माना जाता है मिर्ज़ा फ़रहतुल्लाह बेग को। उन्होंने डिप्टी नज़ीर अहमद का खाका लिखा था जिसका नाम है डिप्टी नज़ीर अहमद की कहानी कुछ उनकी कुछ मेरी ज़बानी। आगे बढ़ते हैं अगले सवाल पे। यास यगाना चंगेज़ी ये कब पैदा हुए? अट्ठारह सौ चौरासी में पैदा हुए। ठीक है, इन्होंने गालिब के ख़िलाफ़ बहुत कुछ लिखा। इनको गालिब शिकन कहा जाता है। गालिब शिकन किसको? यास यगाना चंगेज़ी को। आयात वजदानी इनका शेरी मजमुआ है। तो यगाना उर्दू के शायर थे जिन्होंने मिर्ज़ा गालिब के ख़िलाफ़ अपने रद्द अमल का इजहार किया। तो मिर्ज़ा गालिब यहाँ पे सही जवाब होगा। कलीम आजिज़ का पहला शेरी मजमुआ है वह जो शायरी का सबब हुआ, यानी कि पहला वाला ऑप्शन करेक्ट होगा। कलीम आजिज़ का इंतकाल कब हुआ था? सन, सन दो हज़ार पंद्रह में कलीम आजिज़ का इंतकाल हुआ था। रज़ा नकवी वाही का आबाई इलाका क्या है? तो सीवान है। ठीक है, यानी ऑप्शन नंबर बी हमारा करेक्ट होगा। रज़ा नकवी वाही आईना दर आईना ये किसकी किताब है? तो ये ये किताब हुमायूं अशरफ की है, यानी ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है। अगला सवाल है कि वाही को दर्ज ज़ैल में से कौन सा अवार्ड मिला था? तो गालिब अवार्ड मिला था। इमदाद इमाम असर का ताल्लुक किस सूबा से है? तो बिहार से है। काशिफुल हक़ाइक इनकी किताब है, काफ़ी इम्पोर्टेंट है, पूछी जाती है। काशिफुल हक़ाइक, हक़ाइक किसकी है? इमदाद इमाम असर की किताब है। शीन मुजफ्फरपुरी का इंतकाल कब हुआ था? तो शीन मुजफ्फरपुरी उन्नीस सौ छियानवे में इंतकाल किए थे। किस अदीब ने साहित्य अकादमी अवार्ड हासिल किया? तो वहाबी वहाब अशरफ़ी को साहित्य अकादमी अवार्ड मिला और इनका जो रुझान था वो माबाद जदीदियत के ऊपर था। इनकी किताब का नाम ही माबाद जदीदियत है। अदबी रसाला मुबाहिसा किसने जारी किया था? तो वहाब अशरफ़ी ने जारी किया था। इमदाद इमाम असर की तारीख़ पैदाइश क्या है? तो अट्ठारह सौ उनचास में पैदा हुए। राइटर क्या होता है? तो राइटर ख़बर रसां एजेंसी होता है। आज़ादी के पहले से निकलने वाला अखबार कौन है? तो इनकलाब अखबार आज़ादी से पहले से निकलता है। जवाहरलाल नेहरू ने कौन सा उर्दू अखबार जारी किया था? तो उन्होंने कौमी आवाज़ अखबार जारी किया था। अखबार मशरिक कहाँ से निकलता है? तो कोलकाता से निकलता है। हाल ही में पटना से निकलने वाला मारूफ अखबार कौन सा है? तो कौमी तंजीम है। अखबार अख़बार बिहार किस ज़बान में शाये होता है या होता था? उर्दू में होता था अख़बार बिहार। और उर्दू रोज़नामा सियासत, सियासत कहाँ से निकलता है? तो हैदराबाद से। मौलवी अब्दुल हक अलीगढ़ हुसूल तालीम की गरज से कब गए? तो अट्ठारह सौ अट्ठासी में। शमसुल उश्शाक मीरा जी का ताल्लुक़ किस किस शहर से है? तो बीजापुर से वो ताल्लुक़ रखते हैं। दर्ज ज़ैल में से कौन सी किताब शाह अमीनुद्दीन आला की है? तो किताब का नाम है मुहिबनामा। कौन सी किताब ख्वाजा मीर दर्द की है? तो असरारुस सलात ख्वाजा मीर दर्द की है। बताइए इसका इसका जवाब आप लोग कमेंट में लिख के बताएंगे। असरारुस सलात भी मेरे ख्याल से ख्वाजा मीर दर्द की ही है, यहाँ पे खुशनामा दिया है। चलो कमेंट में आप लोग बताओगे। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर बानवे। दर्ज ज़ैल में से ख्वाजा मीर दर्द के शागिर्द कौन गुजरे हैं? तो आतिश हैं। दक्कन के अरबाब सलासा किसे कहा जाता है? तो मीरा जी, बुरहानुद्दीन जानम को और शाह अमीन शाह अमीनुद्दीन आला को, यानी कि ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है। किसी चीज़ के नाम को क्या कहते हैं? तो इस्म कहते हैं, ठीक है, इस्म कहते हैं। अगला सवाल ये कि वह लफ्ज़ या हर्फ जिसे किसी लफ्ज़ के शुरू में जोड़ा जाए, जैसे मकसद है, इसके शुरू में जोड़ दिया बा मकसद। वक़ार है, इसके शुरू में जोड़ दिया बावकार। वकूफ़ है, वकूफ़, इसके शुरू में जोड़ दिया बे। तो ये सब किसकी मिसालें हैं? साबके की मिसालें हैं, ठीक है ना। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर छियानवे। नाज़ की उसके लब की क्या कहिए, पंखुड़ी है गुलाब की, इस शेर में कौन सी सनत है? तो सनत तशबीह है, सनत तशबीह। ये शेर किसका है? मीर तकी मीर का। ऐसा जुमला जिसमें तअज्जुब का इज़हार हो तो उसको फ़जाइया कहते हैं, फ़जाइया। हम मानी लफ्ज़ को क्या कहते हैं? तो मुतरादिफ़ कहते हैं, सिनोनिम्स जिसे अंग्रेज़ी में कहा जाता है। आपका बंदा और फिर उनंगा, आपका नौकर और खाऊं उधार, इस शेर में कौन सी सनत है? सनत तो नहीं कह सकते, लेकिन ये कसीदे का एक जुज़ होता है हुस्न तलब, ठीक है, ये गालिब के कसीदे के हुस्न तलब से लिया गया ये शेर है। तो हुस्न तलब जो आपका ऑप्शन नंबर सी है ना, वो करेक्ट है। पहाड़ इनमें से किसकी मिसाल है? तो पहाड़ इसमें नकरा है, कोई भी पहाड़ हो सकता है, ठीक है, तो इसमें नकरा है। तो यहाँ पे हमने पचास सवालात हल किए, बिहार स्टेट पीजीटी लेवल में पूछे गए सवालात थे, जो कि बिहार की जो शिक्षक भर्ती आई है उसके लिए अहम हो सकते हैं। आप इस क्लास को लाइक करें, शेयर करें, Haidari Study Point को।